Hello kids, Jays International School के online video tutorial में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है So, आज के इस वीडियो के शुरुआत करते हम ascending order और descending order के बारे में तो क्या आपको पता है कि ascending order और descending order क्या होते हैं? तो आईए इस वीडियो से हम जानते हैं ascending order और descending order क्या होते हैं First of all, we learn about ascending order When we arrange numbers from the smallest to the greatest, we call it ascending order Ascending order means increasing order इसका मतलब है कि जब हम numbers को छोटे से बड़े की तरफ सजाते हैं तो उसे हम ascending order कहते हैं जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 मतलब पहले हमने सुरुआत किया छोटे number से उसके बाद उससे बड़ा number रखा हमने उसके बाद उससे बड़ा फिर ऐसे करते करते सबसे last में सबसे बड़ा number smallest to largest ascending order यहाँ आप देख सकते हो 1, 2, 3, 4 जैसे आप एक नॉर्मल सा एक्जामपल लो आप सीडियों पर जब उपर की ओर चड़ते हो तो उसे हम ascending order बोलेंगे ठीक है? आफ्टर ascending order वी लॉर्ण अबाउट descending order वेन वी अर्रेंज नमबर्स फ्रम ग्रेटेस तो देख स्मॉलेस वी कॉल इडिसेंडिंग गॉर्डर डिसेंडिंग गॉर्डर मीन्स डिक्रीजिंग गॉर्डर ठीक है? तो descending order का मतलब होता है जब हम नमबर्स को बड़े से छोटे की तरफ सजाते हैं तो उसे हम descending order कहते हैं जैसे 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 यहां हमने देखा कि सबसे पहले हमने सबसे बड़े नमबर को रखा उसके बाद उससे छोटे नमबर को उसके बाद उससे छोटे नमबर को उसके बाद उससे छोटे नमबर को और ऐसे करते करते सबसे लास्ट में हमारा सबसे छोटा वाला नमबर रह गया यहां आप देख सकते हो largest to smallest descending order का मतलब होता है largest to smallest पहले 4, फिर 3, फिर 2, फिर 1 ठीक है? तो आपने इन दोनों पिक्स से एक चीश cookies clear किया कि ascending में क्या होता है smallest to largest आपको smallest number सबसे पहले लिखना है then उससे बड़े नमबर को लिखना है then उससे बड़े नमबर को लिखना है ठीक है? अन descending में आपको क्या करना है largest to smallest आपको सबसे पहले सबसे बढ़े number को लिखना है उसके बाद उससे चोटे number को लिखना है उसके बाद उससे चोटे number को लिखना है ठीक है तो यहाँ आपको कुछ numbers दिये हुए हैं मैं first वाला आपको solve करके बताती हूँ one three five four आपको चार number यहाँ दिख रहे हैं first तो आपको यहाँ 1 लिखना है Next, greatest आपको 1, 3, 5, 4 इन चारों में से जो भी सबसे बड़ा नंबर है वो यहाँ पर चूज करके लिखना है तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? 5 ठीक है? smallest, 1 greatest, 5 उसके बाद आपको इन चारों नंबर्स को ascending order में लिखना है तो पहले 1 फिर 3, फिर 4 उसके बाद 5 ठीक है? तो बाकी की यह questions आप अपनी copy में लिख के solve करोगे और अगर आपको किसी भी तरीके का कोई भी confusion होगा देन आप comment section में लिख कर पूछ सकते हो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर बाबाई हाव गूड डे